हालो प्रेंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं नियू डिजाइन का क्रश्ण जूला इसे बनाने के लिए धागा, रिंग, इंची टेप, लाइटर, सीजर, मोती, रिंग, हाट सेप में दो, दस इंच की, पांच इंच की, राउंड रिंग एक, साड़े तीन इंच की, राउंड रिंग दो, दो कलर में धागा लिया यह देखे, फ्रंट, रिंग लेंगे हम, यह धागे काटे हैं, एक धागा हमारा 80 सेंटीमेटर है, इसे ऐसे करके डवल फोल्ड किये, यह यहां से, यह ऐसे हैं, क्रीम हम दो फसाएंगे पहले, दो नीले फसा लेंगे, हमें एक डियान बनाने के लिए, चार धागे चाहिए, ठीक, एक इसका, एक इसका लेके बीच में एक मोत्ती डालेंगे, इधर का एक धागा लेंगे, इनसे पाइपिंग करेंगे, दो धागों से, इसके लिए यहां से, ठीक, एक बार, फिर इसी को, एक बार आवा, फिर रुसे चोड़के, फिर अंगला लेंगे, एक बार होगे, से, इधर से करेंगे, यह धागा नहीं लेंगे, पहले, और यह दूसरा मोती वाला, अब हम इस से भी कर देंगे, जो इस साइट से पाइपिंग करके लाएते, यह देखें, अब इधर का फिर से धागा लेंगे, इनसे करेंगे, क्रीम बाला भी जो इस साइट से लाएते, उससे भी कर देखें, अब यह धागा लेंगे, फिर इनसे करेंगे, यह देखें, यह की डियाइन बनाए, इसी तरह हम इस साइट छाए रहेंगे, छाए इस साइट, यह हम पूरी डियाइन बना लेते पहले, झाल झाल यह देखे फ्रंट जैसे तीन बना लिए तो हमारे नीले 24 धागे लगेंगे और क्रीम यह भी 24 धागे ठीक जैसे बन गया ठीक अब इस डियाइन के और इसके एक धागा लेके इसमें एक मूती डालेंगे एक धागा और इधर से लेके एक इधर से इसमें हमें स्कुर्ण नाट लगाना इसके लिए यहां से यहां लिए इसके नीचे से ठीक फिर सेम इधर से रखेंगे ए ऐसे यह हमारे लग गई थी अब जैसे यह धो धागे हैं कि इन दोनों से पाइपिंग करना इसके लिए यहां से अब इधर से दो क्रेम वाले हैं पाहले यह दो द्हागों से करेंगे कि ए कि अब इधर से फिल लेंगे यह तिन द्हागों से हो जाएगी यह कि देखे फिर एक द्हागा और है इससे भी बना लेंगे कि अब कि जैसे एक हमने बनाए इसी तरह हम है पूरा रांड बना लेंगे यह देखे पर दूसरी रिंग लेंगे यह द्हागे हमने चार मीटर के काटी एक द्हागा चार मीटर का यह यहां से हमारा सेंटार है ते इसमें पहले ऐसे नार्मल सी गांट लगा देंगे यह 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 थी आयो इसमें हम इसको आर नाट लगाएंगे यह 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 यही आपने हैं नही मैं ते पाटने अरी ने जापने ने रहे और हैं यही जर भी व्रेख़ी ने विए जाइए से अरी के रहाइं ने टीजिए हैं इसे बनाए फिर हम सेम इधर से बना लेंगे हमारा हो जाएगा पूरा तो इसी तरह यह हम यहां तक बना लेंगे दोनों साइड से यह हम यह वाली रिंग भी कभर कर लेंगे यह देखे फ्रंट छोटी वाली रिंग लेंगे इसमें हम धागे फसाएंगे यह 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 भी हमारे अच्छी सिंटीमेटर के हैं इनकों आयचे फसाएंगे हमने भी धागे काटैंगे दस में दस क्रीम कलर की शर्णावर नीले फसा देखेंगे इसमें थजिए फसाही में इसी धागों के एक बार आउला प्यट दी ऐसे कि हमारे सभी धागे हो गएं अब हम जैसे दो धागे लिए सेम कलर के एक मोती डाल दिए फिर सेम कलर के दो धागे इसमें हमोती डाल देठे अब देखिए स्क्वार नाट लगाएंगे इसके लिए यह ऐसी फिर इसे छोड़के फिर अंगले धागे लेंगे इन में भी डाल देएंगे कि इसी तरह यह राउंड हम कंप्लेट करेंगे कि यह देखिए जैसे एक राउंड हो गया फिर कि रंगले राउंड में भी हमें इसी तरह मोती डालना है यह इसके और इसके कि अब एक गांट फिर से लगाएंगे कि यह देखिए हमारा दूसरा राउंड कहला आएगा कि इसी तरह यह वाला कंप्लेट करेंगे हम अब कि अब तो कि अब अब इसके बाद हम रिंग लगाएंगे इसके लिए ऐसे सभी ढ़ागे डाल दिए यह एक राउंड फिर कि इसी तरह हम सभी धागे शिरिंग में फसा लेते हैं कि यह देखे पर सभी धागे इसमें फसी जाएंगे एक धागा लेंगे कोई सा यह आचे पाइपिंग करेंगे फिर उसे चोणके फिर अंगला लेंगे फिर करेंगे ए राउंड हम इसी तरह करेंगे हमें ध्यान रखना यह पाइपिंग हमारी इसके अंदार आए कि यह देखे पर जैसे छोटा हो जाएगा इसमें हम जोड लेंगे था रहा है यह आसा है कि यह देखे जैसे एक राउंड हो गया अंगला भी हम इसी तरह बनाएंगे लेकिन ध्यान रखेंगे इसके अंदर ही आए यह ऐसी जैसे हमारा जहां धागा हमें ज्यादा लगेगा वह धागे को हम हम कट कर देंगे यह ऐसे यह देखे जैसे धागा लागरा ज्यादा है तो इसको यहीं पर ऐसे करके कट कर देंगे इसी तरह हम पूरा बना लेंगे बीच में हमारे छै धागे बचेंगे तब तक से हम बना लेंगे यह देखे फ्रण जैसे इतना बन गया अब यह धागे हम सभी यहीं कट करेंगे इनको ऐसे करके यह हमारी कम्प्लेट यह देखे इसको हम यहां तक बना ले थे से इसे भी आए इसको और इसको साथ में अटाइज करना इसके लिए इस साथ में बना लेंगे हम इसको यह देखे जैसे हो गया अब हम इसमें नहीं बनाएंगे इसमें बनाएंगे इसको यहां तक लाश तक बना लेते हैं कि अब देखे जैसे यहां तक हो गया अब इस धाली हम इहीं कट करेंगे आइसे से इधार भी इनको दोनों को ऐसे हाथ में लेंगे इसे हम दूसरा लेंगे थे दूसरा वाला इसे भी अस्टाइस करना है यह इसमें हम इसके अंदर डालेंगे यह यहां पे धाला यह यह फिर गांट लगाएंगे यह हुआ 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 है यह देखे इसमें हमने दोवार अटाइस कर दिया है आव इसको पूरा यहां तक बना लेंगे हुआ है कि यहां तक हो गया दे धागे हम यहीं कट करते हैं चिपका देंगे कि यह दागे में हम जो जो कलर का उची में थोड़ा थोड़ा धागा जोड़ लेंगे आप इस धागे में यह देखे यह नीचे से लेके दोनों रिंग में यह आज़े फिर से इधार से यह वाली रिंग का यह देखे यह दोनों रिंग से हम अटाइज कर दिये यह ऐसे यह अच्छे से अब देखे यह दोनों अलग अलग करेंगे धाले हम इनमें हम मोती डालेंगे इसमें हम दस मोती डालेंगे से मिधर यह देखे फ्रण जैसे इसमें हमने दस मोती डाल दिये ठी अब यह जो हमारे हैं इसको बरावर करेंगे यह देखे यहां फसाएंगे यह वाले दो दूसरा इहां फसाएंगे यह दागी में हम यहीं पे एक बार गंट लगा देंगे ऐसे यह अंदर साइड करके इनको कट करके यहीं स्टिक कर देंगे अब इसको हम यहां सेंटर पे दो धागे फसाएंगे यह आज़े हैं यह देखे पहले एक स्कुर्ण नाट लगाएंगे अब इसमें हम मोती डालेंगे पांच मोती डाल लेते अब एक मोती खिसकाएं फिर गांट लगा देंगे इसी तरह हम सभी गांट लगा लेते हैं यह देखे यह से लाट में दो हम स्कुर्ण नाट लगा देंगे यह धागे बीच वाले कट करेंगे नई किनारे वाले यह ऐसे इनको यह स्टिक कर देंगे अच्छे से इसमें हम थोड़ी दूर पे गांट लगाएंगे यह देखे फ्रंस हमारा करश्न जूला कंप्लेट है झाले यहकर बाद लगाएंगे एक ल quindi वाले इनको लगाएंगे इसाह्थ और दी झालेуса है